इस वक्त हम मौजूद है पटना के कोतवाली थाने में और हमारे साथ अभी है पटना छात्र संघ के अध्यक्ष मनीष। बताइए मनीष कि किस तरह से वहाँ पे पूरी घटना घटी है?
देखिए, हम लोग सुबह आठ बजे से जैसे ही हमें अखबार के माध्यम से जानकारी हुई है तो सभी छात्र एकत्रित होकर दोषी पे कार्रवाई करने की मांग को लेकर कारगिल चौक पे जमा हुए थे। हम लोग शांतिपूर्ण मांग कर रहे थे कि जिला के कोई वरिष्ठ अधिकारी आए, विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर आए, लेकिन हमारी मांगों को नहीं मानने पे हम लोग वहाँ बैठ के प्रोटेस्ट कर रहे थे। एक बेटी के साथ बिहार के इतने बड़े विश्वविद्यालय में बलात्कार की घटना सामने आती है, लेकिन लोकल थाने को भी, हमारे वाइस चांसलर को, न डीएम को, न एसपी को, किसी को इस बात की जानकारी नहीं है, नौ को ये घटना घटी है। जब हम लोग शांतिपूर्ण मांग करने कारगिल चौक जाते हैं, हमें दौड़ा दौड़ा कर जिस तरह से प्रशासन एक्टिव होकर हम पे लाठियां चार्ज की है, अगर इतना एक्टिव वो बच्ची के लिए हो जाती तो शायद आज जितने भी बलात्कारी हैं वो गिरफ्तारी देते, वो सलाखों के पीछे रहते, लेकिन आज बलात्कारी सलाखों के पीछे नहीं है। आज पटना विश्वविद्यालय का छात्र जो बेटी के लिए, बहन के लिए न्याय की मांग कर रहा था, वो आज सलाखों के पीछे है। हम पे बेदर्दी से पटना पुलिस ने लाठियां चार्ज की है। स्वर्ण कुमार जो आईपीएस हैं, उन्होंने बेदर्दी से हमारी बहनों पे जो वहाँ प्रोटेस्ट कर रहे थे, स्वर्ण प्रभात, उन्होंने बेदर्दी से हम पे लाठियां बरसाई है और हमारी बहनों पे लाठियां बरसाई है। और अभी हम पे
लगातार जो पुलिस के द्वारा वहाँ पे आप लोगों पे लाठियाँ बरसाई गई, विश्वविद्यालय परिषद के तरफ से कोई अभी आश्वासन आप लोगों को इस पे मिली है कि नहीं?
अरे विश्वविद्यालय एक्टिव रहता तो कोई छात्र यहाँ प्रोटेस्ट करने इतनी भारी संख्या में नहीं आता। हर रोज यहाँ बलात्कार हो रहा है। नीतीश कुमार खुद इसी विश्वविद्यालय से पढ़े हैं, उनका अभी तक कोई स्टैंड नहीं आया। एक विश्वविद्यालय के वीसी छोड़ दीजिए, प्रिंसिपल तक के कॉलेज का कोई बयान नहीं था। चैम्बर बंद करके अपना लोग कोई नैक में लगे हुए हैं, कोई कॉलेज के सुरक्षा में लगे हुए हैं। बताइए कि क्या बेटी से बड़ा सुरक्षा किसी विश्वविद्यालय में और बिहार में हो सकता है?
हमारे साथ महिला छात्रा भी है, उनकी भी प्रतिक्रिया जानेंगे। बताइए थोड़ा कि आपके साथ किस तरीके का व्यवहार कारगिल चौक पे पुलिस प्रशासन के द्वारा किया गया?
देखिए, हम लोग सब लोग जैसा कि बताया गया, हम लोग प्रोटेस्ट में उतरे थे, जो घटना हुई है उसके खिलाफ, जो आज बीएन कॉलेज में हुआ उसके लिए भी, जो बिहार में आए दिन घटनाएँ लगातार बढ़ रही हैं उसके लिए। एक पैटर्न सा उभरा है कि जहाँ पे गैंग रेप करके औरतों को, महिलाओं को जला दिया जाता है, उनकी हत्या कर दी जाती है। अगर आज इसके लिए लोग सड़कों पर नहीं उतरेंगे तो हमें नहीं पता है कि ये कौन सा मौका ढूंढ रहे हैं सड़कों पर उतरने के लिए। हमें, हमारे साथ क्या हुआ ये तो जानिए ही, हमारी मांग भी जानिए।
जिस तरीके से पिछले 9 तारीख को ये घटना हुई है और आज देख लिया जाए तो 13 तारीख हो चुकी है, अभी तक इस पे कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की गई थी। इसको लेकर आप प्रशासन को और सरकार को क्या बोलना चाहते हैं?
देखिए, अभी तो हालात ये है कि किसी को पता भी नहीं है इस घटना के बारे में। नौ तारीख को यह घटना हुई है, अभी तक लोग हमसे पूछ रहे हैं कि आप क्या चीज़ के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं। पहली बात।
छात्र संघ के अध्यक्ष है मनीष, मनीष से भी जानेंगे कि मनीष क्या आपकी अगली आगे की क्या मांग है।
देखिए, हम एक ही बात कहेंगे कि जितना बड़ा ढोंग बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नीतीश कुमार करते हैं और बिहार के इतने बड़े विश्वविद्यालय में रेप, बलात्कार, गैंग रेप हो रहे हैं और आप तब आप चुप्पी साधे हुए हैं। हम यही मांग करेंगे कि जल्द से जल्द अगर आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं की गई, अगर हमें जेल भेजा जाता है तो जेल में आम अनशन पर रहेंगे और कल से पटना विश्वविद्यालय का कोई भी क्लास नहीं चलेगा और सभी छात्रों से, बिहार के तमाम छात्रों से भी अपील रहेगी कि बिहार का भी कोई क्लास नहीं चले और सभी अपने चौक चौराहे सड़कों पर उतर कर एक बड़ा मैसेज दे बिहार की बेटियों को बचाने के लिए।
छात्र संघ के अध्यक्ष मनीष यादव, जिनका साफ तौर पे कहना है कि सरकार की जो पुलिस है, पुलिस बल ने इन पे लाठियां लाठी चार्ज की। इसके अलावा ही इनका कहना है कि ये लोग कल से विरोध प्रदर्शन पर उतरेंगे, जिसके लिए इन्हें कोई भी खामियाजा भुगतना पड़े उसके लिए तैयार है। अभी इन्हें कोतवाली थाना की पुलिस ने इन्हें पकड़कर अभी यहाँ पे लाया है और कोतवाली थाने में रखे हुए, कोतवाली थाने का आप माहौल देख सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी इनके समर्थक है, काफ़ी जो लोग जुटे हुए हैं। लगातार पुलिस इनसे छानबीन कर रही है और इन्हें अरेस्ट करने की कोशिश कर रही है, लेकिन इनके समर्थक इनके साथ है। यूनिवर्सिटी के उपाध्यक्ष निशांत यादव है, जिनसे हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आज कारगिल चौक पे क्या मोमेंट हुआ वहाँ पे कि पुलिस को लाठी चार्ज करने की ज़रूरत पड़ गई।
हम्म, जी क्या दरिंदगी
बताइए निशांत, किस तरीके से पुलिस प्रशासन के द्वारा वहाँ पे लाठी चार्ज किया गया छात्रों पे?
क्या दरिंदगी आप लोग भी देखे हैं, बहुत मीडिया के भाई बंधु भी वहाँ पे मौजूद थे। हम लोग शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट कर रहे थे, नौ बजे से बैठे हुए थे कारगिल चौक पे, तमाम मगध महिला की गर्ल्स लोग भी थी, पूरे विश्वविद्यालय से छात्र थे, लड़के लड़की सब सभी थे। ऐसा आ, मतलब तीन बजे के लगभग में एसपी जो प्रभात स्वर्ण प्रभात आए, उनका ऑर्डर हुआ कि छात्रों पे लाठीचार्ज की जाए। तो हमारी मांग ये थी कि जो लड़की है उसके साथ जो गैंगरेप हो गया है, उसके जो दरिंदे हैं उसको पहले पकड़ करके अंदर जेल में डाला जाए। तो यहाँ पे उल्टा हो रहा है, जो छात्र प्रतिनिधि हैं, छात्र संघ के अध्यक्ष मनीष कुमार को बंद कर दिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया।
आपकी भी गिरफ्तारी की गई है क्या पटना पुलिस की तरफ से?
मैं मेरी गिरफ्तारी अभी नहीं हुई है, लेकिन मैं भी जितने भी अगर छात्र संघ के अधिकारी या फिर अन्य छात्रों पे को गिरफ्तार किया जाएगा तो हम लोग चुप नहीं बैठेंगे। कल से
जिस तरह से ये दरिंदगी सामने आई है उस तरह उसके बावजूद भी पटना यूनिवर्सिटी की तरफ से, कॉलेज प्रशासन की तरफ से उन पे कोई बड़ा एक्शन अभी तक नहीं लिया गया और कोई भी कॉलेज प्रशासन का कोई भी अधिकारी सामने नहीं आ रहा है।
तो ये देखने को आ रहा है पूरे पटना विश्वविद्यालय के छात्रों को कि हमारे प्रशासन पटना यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेशन कितने हितैषी हैं छात्रों के। हम लोग पूरे एकजुट हैं, छात्र संघ के जितने भी पदाधिकारी हैं, और इसके खिलाफ भी आंदोलन करने का काम करेंगे पटना विश्वविद्यालय एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ। हम देखते हैं कि यहाँ पे लोग मर रहे हैं, रोज़ दिन स्टूडेंट्स के की हत्या हो रही है, उस पर बलात्कार हो रहा है और भी बहुत सारे काम हो रहे हैं।
आगे आगे की आगे की आपकी क्या योजना है, आगे की आपकी क्या
अगर पुलिस प्रशासन जो सत्ता के दलाल हैं वो हमारे अध्यक्ष एवं अन्य साथियों को नहीं छोड़ती है तो हमारी आंदोलन जारी रहेगी। कल हम लोग पटना विश्वविद्यालय के तमाम विभागों से लेकर के हर एक क्लास रूम को बंद करने का भी काम करेंगे और पूरी पटना यूनिवर्सिटी के छात्र एवं पूरे बिहार के छात्र इस प्रोटेस्ट में हम लोग साथ उतरने का काम करेंगे।
पूरे देश में आए दिन दरिंदगी की घटना घट रही है और बलात्कार की घटना घट रही है। पटना भी उसी का शिकार हुआ है। कुछ समय पहले कारगिल चौक पर प्रोटेस्ट कर रहे छात्रों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और कई छात्रों को यहाँ कोतवाली थाने में अभी लेकर आए हैं। यहाँ पर कुछ छात्र मौजूद है जिनसे हम बात करेंगे कि कारगिल चौक पे किस तरीके से घटना घटी है। क्या हुआ था कारगिल चौक पे?
जी। कारगिल चौक पे हम लोग जब सुबह पेपर के माध्यम से हम लोग को पता चला कि ऐसा हुआ है तो हम लोग प्रोटेस्ट करने बहुत ही साइलेंटली प्रोटेस्ट कर रहे थे। कुछ देर पुलिस उसके बाद से पुलिस जब आई, उसके बाद से बहुत लड़कों पे लाठी चार्ज हुआ, बर्बरता लाठी चार्ज हुआ, लड़कियों पे लाठी चार्ज हुआ, मेल पुलिस लाठी चार्ज कर रही थी लड़कियों पे, बहुतों को लगा और उसके बाद से यहाँ पे आने के बाद बहुत सारे हमारे साथियों को उठाकर थाना ले आया गया है। ये बहुत दुखद बात है कि हम लोग अगर किसी लड़की के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो प्रोटेस्ट में भी आप लाठी चार्ज करवा देते हैं। तानाशाही हो गई है एकदम, हिटलर का जैसा कानून बना दिया है। आपको समझना चाहिए कि लड़के किस लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कोई प्रशासन का बड़ा अधिकारी नहीं आया वहाँ पे। वाइस चांसलर हमारे पटना यूनिवर्सिटी के अंदर ये हुआ हो जाता है, वहाँ की लड़की के साथ ये हो जाता है, उसके बाद से भी वाइस चांसलर नहीं आते हैं उठ के, वो कहते हैं कि नैक के साथ हैं हम। ऐसा है, किस बात का नैक है? नैक अगर आपको पता चल जाए कि पटना यूनिवर्सिटी की लड़की के साथ रेप हुआ है और नैक की टीम क्या आपको ग्रेड देगी, और उससे पहले भी तो आप नैक के साथ थे, तो पटना यूनिवर्सिटी का ग्रेड क्या है लोगों को नहीं पता है। आप ऐसी बात कह के आप लड़कों के साथ नहीं आ रहे हैं, आपको तो साथ आना चाहिए, आपको आवाज़ से आवाज़ मिला के उसको इंसाफ दिलवाना चाहिए था।
इस वक्त हम अभी खुद मौजूद है पटना के कोतवाली थाने में, जहां पर कि कई छात्रों को पुलिस ने अंदर डिटेन करके रखा है। इसके बावजूद भी वो छात्र प्रदर्शन कर रहे थे और भी कुछ छात्र है, उनसे जानेंगे क्या प्रदर्शन थी आप लोगों की वहाँ पे।
देखिए, हम लोग सीधे सीधे डायरेक्ट गए थे, हम लोग वहाँ पर शांतिपूर्ण मार्च कर रहे थे। सारे छात्र यूनिवर्सिटी के ही थे, पटना यूनिवर्सिटी के। हम जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं उस यूनिवर्सिटी के अंदर अगर किसी मेरी बहन के साथ, किसी छात्रा के साथ अगर गैंग रेप का मामला आता है तो क्या हम लोगों की ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि उसके इंसाफ के लिए हम लोग सड़क पर उतरें? जब हम लोग सड़क पर उतरे तो प्रशासन ने हम लोगों को बेरहमी से मारा, सब लोगों को डंडे से मारा, लड़कियों तक को नहीं छोड़ा, वाटर कैनन किए। मतलब कि इस तरीके से लग रहा था कि हम लोग बहुत कोई बहुत बड़ा गुनाह कर रहे हैं। ऐसे में और हमारे वाइस चांसलर का कोई स्टेटमेंट नहीं आता है। बीएन कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं, जिनकी बेटी के साथ ये घटना घटी है, प्रिंसिपल अपने चैम्बर का ताला बंद करके फरार हैं, वाइस चांसलर गायब हैं। वाइस चांसलर बोल रहे हैं मुझे नैक की टीम को मतलब कि लीड करना है। आप नैक की टीम को नैक की कौन सी डिग्री दिलाना चाहते हैं? ग्रेड सी तो ऑलरेडी पटना कॉलेज को मिल ही चुका है।
कॉलेज प्रशासन ने इस घटना के बावजूद आप लोगों से बात करने की कोशिश की, किसी स्टूडेंट से बात करने की कोशिश की, क्योंकि छात्रा का बताया जा रहा है क्योंकि वो बीएन कॉलेज की ही छात्रा थी।
कॉलेज प्रशासन हम लोगों से कुछ नहीं नहीं बताते हैं आपको, बस बता रहे हैं, नहीं बता रहे हैं आपको। बीएन कॉलेज के कोई प्रिंसिपल, कोई अधिकारी नहीं आए। वीसी साहब ने रजिस्ट्रार महोदय को डीन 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 को और प्रॉक्टर साहब को भेजा था हम लोग से वार्ता करने के लिए। हम लोग की डिमांड थी कि यहाँ के जो डीएम है, जिलाध्यक्ष है, वो आए, वाइस चांसलर आए और इसके लिए हमें समय दें कि आप कितने कितने दिन के के अंदर हम लोगों ने मांग किया था कि आप दो दिन के अंदर फरार आरोपियों को पकड़ें और उस पर मतलब फास्ट ट्रैक पे मतलब कोर्ट में ये याचिका दायर करके उसको मतलब भेजा जाए।
तो साफ तरीके पे छात्रों का कहना है कि इस पे कार्रवाई होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए, डीएम के आश्वासन चाहिए। डीएम की कोई आश्वासन आप लोगों को अभी तक मिली है?
नहीं, डीएम साहब को टाइम नहीं है। डीएम साहब अभी पैक्स चुनाव में मनेर गए हुए हैं। उनको ज़्यादा अभी बेटी से ज़्यादा जिम्मेदारी उनको चुनाव जितवाना है। शायद नीतीश कुमार के कोई करीबी होंगे, चाहे किसी मंत्री के करीबी होंगे, उसमें डीएम साहब लगे हुए।
आए दिन लगातार बिहार में इस तरीके की घटना घट रही है, उसका शिकार आप पट, पटना भी हो चुका है।
नहीं, ये पटना बहुत पहले से शिकार होते जा रही है, लोग के ध्यान नहीं आ रही है। पटना में घटना घटते रहती है। जो नीतीश सरकार है और भाजपा की जो सरकार जो मिली हुई है दोनों आपस में क्या गठबंधन किया तो किसी को पता नहीं है, ना कोई काम है। सिर्फ ये लोग धरना प्रदर्शन, जनता जो आम जनता, हम लोग कोई किसी पार्टी पॉलिटिक्स से नहीं जुड़े हुए हैं। आम इंसान की तरफ एक छात्रा के रेप हुआ, उसके लिए हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे सिंपली वे में, कोई मार धार नहीं किसी पे, हम लोग पुलिस वाले पे कोई रोड़ोबाजी नहीं। उल्टा उन लोगों ने इतने गंदे तरीके से लड़ा जैसे कितना हम लोग ने बलात्कार कर रखा है, उस तरीके से मारा है कि बता नहीं सकता। सर, सबसे पहला मेरा ये मांग है कि ये जो स्टूडेंट जो चारों पाँचों गिरफ्तार हुए हैं, उनकी पहले पीएमसीएच में जाके इलाज, मेडिकल रिपोर्ट दिखाया जाए।
मेडिकल होनी चाहिए।
किसी का पैर टूटा हुआ है, किसी का सर फटा हुआ है, लड़कियां को इतने बेरहमी से मारा गया है कि मैंने आज तक अपने लाइफ में नहीं देखा।
साफ तौर पे सुन सकते हैं कि जिस तरीके से छात्रों पर और बेटियों पे लाठी चार्ज किया गया, ये पूरी तरीके से शर्मसार करता है पुलिस प्रशासन को। इसके बावजूद भी यहाँ पे कोई पार्टी पॉलिटिक्स की नहीं है, सभी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे, कोई किसी पार्टी का नहीं था, सभी देश की बेटी के साथ हुए बर्बरता से रेप के लिए यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे थे। लेकिन बावजूद इसके पुलिस प्रशासन ने इन पे पहले लाठी चार्ज की, उनके बाद इनमें बेदर्दी से मारा। इसके बावजूद भी कई छात्र वहाँ पे से हटे नहीं और वहाँ पे प्रदर्शन करते रहे। लास्ट में उन सभी छात्रों को पुलिस ने यहाँ कोतवाली थाने में पीछे लाके अभी डिटेन किया है। अंदर की तस्वीरें हम लोगों ने आपको पहले दिखाई है और अभी हम कोतवाली थाने के बाहर की दृश्य आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ का माहौल अभी है।